तो क्यों कर लिया Roman Reigns ने खुद को विड्रू इस बार के ड्राफ्ट से? अगर आपको इसका मतलब नहीं पता, मैं आपको आगे जाके बताऊंगा इसका क्या मतलब है और क्यों Roman Reigns इस वाले ड्राफ्ट से बाहर है। सारी चीज़ें आपको पता चलेंगी, लेकिन उससे पहले बात करते हैं कि पहले दिन पे, फर्स्ट डे पे draft 2024 में कौन सा सुपरस्टार कौन से brand पे गया, उससे उसकी क्या वैल्यू बढ़ेगी या किसी की वैल्यू घटेगी, सारी चीज़ों के ऊपर बात करते हैं एक एक करके। सबसे पहले मैं आपको SMACKDOWN के बारे में बताऊंगा, उसके बाद मैं आपको रॉ के बारे में बताऊंगा। SMACKDOWN इसीलिए क्योंकि भाई वो मेरे को ज़्यादा फेवरेट लगता है, उसमें ज़्यादा मेरे मेरे फेवरेट सुपरस्टार्स है, तो उसके बारे में पहले बात करते हैं एक एक करके और ब्रेक डाउन करते हैं कौन से सुपरस्टार पहले दिन में draft 2024 में SMACKDOWN में गए हैं। सबसे पहले आती हैं भाई बियांका ब्लेयर, उनकी स्टोरी लाइन बहुत अच्छी चल रही थी, अब वो SMACKDOWN पे आएंगी, ठीक है भाई। कार्मेलो हाइस आते हैं भाई, फर्स्ट एनएक्सटी सुपरस्टार है वो जिनको पहले राउंड में ही सेलेक्ट कर लिया गया, इससे पहले कोई भी ऐसे बंदे नहीं रहे हैं। तो जी हाँ, एनएक्सटी से सीधा वो आए हैं, आज उनका बेसिकली एक मैच भी था कोडी रोड्स के साथ और भाई बहुत अच्छा डिलीवर करा उन्होंने मैच। वो बात अलग है कोडी रोड्स जीत गए क्योंकि भाई उनको हराना भी कोई मजाक नहीं है, बट स्टिल कार्मेलो हाइस एक बहुत तगड़े सुपरस्टार है। आगे बात करते हैं रैंडी ऑर्टन के बारे में। भाई रैंडी ऑर्टन अपने आप में लेजेंड है, SMACKDOWN में वो पहले भी रहे हैं। 2016 का ड्राफ्ट अगर आपको याद हो, बहुत इंटरेस्टिंग मैचेस होते थे जहां उनकी राइवलरी मेरे ख्याल से किससे मिस के साथ रही थी और और भी बहुत तगड़े सुपरस्टार्स के साथ रही थी। लेकिन हाँ, रैंडी ऑर्टन भाई SMACKDOWN पर बहुत अच्छे फिट करेंगे। आगे बात करते हैं तो भाई नाया जैक्स, नाया जैक्स SMACKDOWN में आ चुकी हैं और क्या वो अब bloodline का पार्ट बनेंगी? एक बहुत बड़ा क्वेश्चन ये है। मुझे ऐसा लगता है कि भाई आगे जाके उनकी bloodline के साथ ज़रूर एक स्टोरी लाइन आएगी। आपका क्या ओपिनियन है कमेंट्स में बताना। आगे बात करते हैं भाई एलए नाइट। जी हाँ, एलए नाइट आ चुके हैं SMACKDOWN में, ज़्यादा कुछ है नहीं खास, देखते हैं उनकी क्या स्टोरी लाइन चलेगी। इसके बाद जो अगली टीम है वो है bloodline की, Solo Sikoa, टामा टोंगा और पॉल हेमन। जी हाँ, ये तीन महारथी आ चुके हैं SMACKDOWN में, जो कि पहले भी SMACKDOWN में थे, आपको पता है। Solo Sikoa और Roman Reigns ने मिल के पिछले पाँच साल, मतलब Solo Sikoa तो बाद में है, बट हाँ Roman Reigns की bloodline ने पिछले पाँच साल भाई डोमिनेट किया SMACKDOWN पर, बहुत तगड़े मैचेस दिए हैं। और Roman Reigns अब कहाँ जाएंगे वो मैं आपको आगे बताऊंगा, लेकिन स्टिल आप अभी यही समझ लो जो नई bloodline है टामा टोंगा और Solo Sikoa वाली, पॉल हेमन वाली, वो जा चुकी है अगेन SMACKDOWN के ऊपर। आगे बात करते हैं AJ Styles. AJ Styles again मैं 2016 वाले ड्राफ्ट की बात करूंगा भाई, बहुत मेरे को मतलब आज तक का सबसे इंटरेस्टिंग ड्राफ्ट वो लगता था। एजे स्टाइल्स उस टाइम पे कहा करते थे SmackDown is the house that AJ Styles build.
The new face that runs this place.
जी हाँ, वो एजे स्टाइल्स जो बंदे हैं वो भाई हमेशा SMACKDOWN के लिए बहुत ज़्यादा ओपी रहे हैं। उन्होंने SMACKDOWN पे जो मैचेस दिए हैं भाई वो अलग ही लेवल के थे और वो खुद कहते थे कि भाई SMACKDOWN मेरा घर है। तो जी हाँ, अब क्या वो अपने घर पे दोबारा डोमिनेट कर पाएंगे, देखेंगे आगे जाके। एंड में नाम आता है भाई अंद्रादे का, जिनको जेबीएल ने चूज करा था। अब अंद्रादे यहाँ पे क्या मतलब स्पेशल ऐड करेंगे SMACKDOWN में, मुझे कुछ ऐसा आइडिया नहीं है, उनकी क्या स्टोरी लाइन नहीं आती वो आगे जाके पता चलेगा, लेकिन हाँ कुछ स्टोरी लाइन आए वही हम चाहते हैं। तो भाई ये सारे सुपरस्टार पहले दिन के ड्राफ्ट में SMACKDOWN में जाते हैं। अब बात करते हैं रॉ की। देखो भाई SMACKDOWN का रोस्टर बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग बना है, ऑफकोर्स वहाँ पे bloodline भी है, नाया जैक्स भी है, एलए नाइट भी है, एजे स्टाइल्स है, बहुत सारे तगड़े सुपरस्टार है, लेकिन रॉ भी कुछ कम नहीं है भाई। कैसे वो मैं आपको बताता हूँ।
रॉ पे जाते हैं भाई जे ऊसो। अब भाई ये किस तरफ लीड कर रहा है वो मैं आपको बाद में बताऊंगा, लेकिन भाई बहुत इंटरेस्टिंग कुछ होने वाला है। जे ऊसो जा चुके हैं रॉ पे, उसके बाद वहां पे आते हैं सेथ रॉलिंस। सेथ रॉलिंस भी रॉ पे जा चुके हैं। और आपको मैं एक और चीज़ बता दूं, हमेशा से सेथ रॉलिंस अगर मेरे को किसी brand पे चाहिए ना तो वो रॉ ही है भाई। मुझे नहीं पता भाई वो बंदा मुझे SMACKDOWN पे नहीं जचता, अगर वो बंदा आता है ना रॉ पे तो मुझे मतलब स्टार्टिंग से फील ये होता है कि भाई ये बंदा रॉ के लिए ही बना है। आगे चलते हैं, ब्रॉन ब्रेकर रॉ पे आते हैं जो कि पहले SMACKDOWN पे थे, मतलब रिसेंटली उन्होंने साइन ही किया था और भाई अब उनको स्टील कर लिया गया SMACKDOWN से और वो आ चुके हैं रॉ पे। ब्रॉन ब्रेकर की बात कर रहा हूँ। आगे चलते हैं, लिव मॉर्गन आ चुकी है, वो जहाँ पे थी वो वहीं पे है, मतलब पहले भी वो रॉ पे थी अभी भी रॉ पे है। आगे हैं रिकोशे, शेमस और एंटायर अल्फा अकेडमी, मतलब चैड गेबल हो गए, ओटिस हो गए, टोजावा हो गए, मैक्सिन हो गए, वो सब आ चुके हैं रॉ पे। एनएक्सटी की कियाना जेम्स भी आ चुकी हैं। भाई इंटरेस्टिंग फैक्ट यहाँ पे ये है कि शेमस और रिकोशे जैसे नाम यहाँ पे हैं जो कि ओजी भाई ओजी रेसलिंग दिखाते हैं हमें। उसके बाद वहाँ पे सेथ रॉलिंस हैं जो कि ऑफकोर्स हमेशा से रॉ के लिए बने हैं, रॉ के टॉप सुपरस्टार्स में आते हैं। अब देखो मैं आपको यहाँ पे एक नई चीज़ समझा देना चाहता हूँ। जो पुरा जो नई वाली ब्लड लाइन है, जो Solo Sikoa और टामा टोंगा वाली है, वो है SMACKDOWN में, और जो पुराने वाली ब्लड लाइन आएगी वो आएगी रॉ पे, क्योंकि आपको दिखाई दे रहा है कि जे ऊसो ऑलरेडी आ चुके हैं रॉ पे। अब मैं आपको बताऊंगा अगले दिन क्या होगा। नेक्स्ट डे ड्राफ्ट में मैं आपको वन हंड्रेड परसेंट कह रहा हूँ जिमी ऊसो भी आएंगे रॉ पे, और Roman Reigns को अभी विड्रॉ इसलिए कर दिया गया क्योंकि उन्होंने पिछले पाँच सालों से SMACKDOWN पर डोमिनेट किया है। और आपको एक और चीज़ बता दूं, रॉ जो है वो उसकी एक डील आ रही है नई दो हज़ार पच्चीस में जो कि नेटफ्लिक्स के साथ वो आएगी। तो इतनी बड़ी डील पे एक इतना बड़ा सुपरस्टार होना चाहिए, और मुझे ऐसा लगता है अब Roman Reigns आएंगे रॉ brand के ऊपर पाँच साल के बाद, जब वो उन्होंने यहाँ पे SMACKDOWN पे पूरा डोमिनेट कर लिया और अब वो हमें रॉ पे दिखाई देने वाले हैं। बट ये अभी नहीं होगा, ये कुछ टाइम बाद जाके होगा और हमें दिखाई देगी पुरानी वाली bloodline Jimmy Uso, Jey Uso, Roman Reigns Raw पे, और नई वाली bloodline Solo Sikoa, Tama Tonga और कोई और बंदा भी आएंगे, तीसरे बंदे जो होंगे भाई SMACKDOwn के ऊपर। ये पूरी स्टोरी लाइन पक रही है भाई, ये पूरी स्टोरी होने वाली है SMACKDOwn और रॉ की, और भाई बहुत इंटरेस्टिंग मामला होने वाला है। और एक्चुअल में इससे भाई सर्वाइवर सीरीज पे भी इफेक्ट पड़ेगा, कैसे पड़ेगा वो एक अगली वीडियो में आपको बताऊंगा। पर जी हाँ, आपको इस बार का ड्राफ्ट कैसा लगा, पहला दिन कैसा लगा ड्राफ्ट का, आप नीचे कमेंट्स में जरूर बताना। हम मिलेंगे किसी और नई वीडियो में किसी और नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए भाई लोग अपना ध्यान रखो और देखते रहो Wrestling Verse.